हेलो फ्रेंड, स्वागत है हमारे पार्ट 2 वीडियो में। और ये फ्रेंड आज का वीडियो में जो बताएंगे पिस्टन रिंग फिटिंग कैसे करना है। ऑलरेडी मेरा वीडियो इस पे बना हुआ है, उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो ये आज का वीडियो है पार्ट 2, जिसमें बताएंगे कि पिस्टन रिंग कट कैसे रखना है, कैसे फिटिंग करना है। तो सबसे पहले चलते हैं इसका पार्ट नंबर देख लेते हैं कि इसका पार्ट नंबर क्या है। यहाँ पे देख सकते हैं पार्ट नंबर है P five one zero three seven six eight, इसका पार्ट नंबर है। पिस्टन का जो हमारा पार्ट नंबर आता है उसका पार्ट नंबर है ये। इसका पार्ट नंबर मैंने बताया आप लोगों को कि P five one zero three seven six eight इसका पार्ट नंबर है। और एम आर पी देख सकते हैं कि यहाँ पे पहले ही स्पेयर पार्ट वाले हमारे इसको मिटा के रखे हुए हैं, पता नहीं क्या बात है क्या नहीं, इसका तो पता नहीं एम आर पी क्यों मिटाया उन्होंने। तो ये आज का वीडियो है पार्ट 2, और दिखाते हैं हम पुराने पिस्टन और न्यू पिस्टन का कि इसका पार्ट नंबर क्या दिखाता है। ठीक है, तो यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ आपको, देखिए two K B S two, two K B S two है, पुराना पिस्टन है ये, यानी बी एस टू का पिस्टन लगभग डाला हुआ है इसमें। और न्यू पिस्टन का हम लोग देख लेते हैं कि न्यू पिस्टन का पार्ट नंबर कितना है। तो फ्रेंड इसी पार्ट नंबर का अगर मिलता है तो ही बेहद अच्छा रहेगा, और इसमें अलग पार्ट नंबर का आता है तो वो आपको नहीं आ पाएगा। और ये है न्यू पिस्टन, तो इसका भी पार्ट नंबर हम देख लेते हैं और आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं टू के बी एस टू, दोनों पार्ट नंबर सेम है पिस्टनों पे भी। तो चलिए हम सबसे पहले रिंग डालकर और ब्लॉक के ऊपर चलते हैं, वहाँ पे पिस्टन डालते हैं, क्योंकि कनेक्टिंग रॉड बैठाने का तो आप लोगों को पता ही होगा। और इसमें बताते हैं कि कैसे आपको रखना है, कैसे रखना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ये पिस्टन रिंग बैठा लिया हमने, बैठाकर उसके बाद हम पिस्टन को फिटिंग करते हैं ब्लॉक के अंदर में। तो हम लोग बताएंगे कट के बारे में जो है फ्रेंड कि हर किसी का अलग-अलग तरीका होता है। जैसे आपका तरीका अलग है, मेरा तरीका अलग है, जिससे मेरे को संतुष्टि मिलती है, अच्छा लगता है, उस हिसाब से मैं इसमें रख रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कि टॉप रिंग और ऑयल रिंग राइट साइड में है और कंप्रेसर रिंग जो है लेफ़्ट साइड में हमने रखा है। तो ये टॉप और ऑयल रिंग हमारा कहाँ है, राइट साइड में, जिधर केम शाफ्ट रहता है उधर, और कंप्रेसर रिंग हमारा है लेफ़्ट साइड में, जिधर हमारा पंप रहता है। इसमें और भी तरीका है कि तीनों को अलग-अलग भी रख सकते हैं। बस इसमें दिक्कत यह है कि गजल पिन के सामने इसका रिंग का जो मुंह है यानी कट है वो नहीं आना चाहिए। रिंग का जो कट है वो हमारा गजल पिन के साइड में नहीं आना चाहिए, बाकी किधर भी तीनों दिशा में रख सकते हैं इसको। और दूसरा तरीका जो मैं फिटिंग कर रहा हूँ ये भी अच्छा तरीका है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है, कोई परेशानी नहीं आती है। चलिए हम पिस्टन को अंदर ले लेते हैं। अंदर लेने के बाद इस पर हम लोग लगाते हैं कैप, जो कनेक्टिंग रॉड का कैप आता है।
और कभी भी आप लोग पिस्टन fitting करते हैं तो लकड़ी का जो हत्ता होता है, जैसे कि लकड़ी का कोई चीज़ हो, वस्तु हो, उससे fitting करना है आपको, आपकी मर्जी है। और ये देख सकते हैं कि मक्खी जो है हमारा राइट साइड में ही है इसका, जिधर हमारा केम सापट है। ये देख सकते हैं कि मक्खी है हमारा राइट साइड में है, जिधर हमारा केम सापट है। तो चलिए इसको भी हम लोग fitting कर लेते हैं फटाफट से और टी हैंडल से फेस कर लेते हैं इसको। और इसके बाद टॉर्क लगाएंगे। टॉर्क कितना लगाना है इसके ये वीडियो में आप लोगों को पता चल जाएगा, बता दूंगा आप लोगों को। तो चलिए 17 नंबर का बोल्ट है ये, 17 नंबर से फेस कर रहे हैं हम लोग। उसके बाद चलते हैं 6 नंबर पे। अब 6 नंबर का भी वही तरीका है, वही दिशा में रखेंगे रिंग को भी, जो कि हमने 1 नंबर में रखा था। टॉप और ऑयल रिंग हमारा राइट साइड में रहेगा और कंप्रेसर रिंग जो है हमारा ये लेफ़्ट साइड में रहेगा। और इसमें फ्रेंड एक चीज़ और कि जो फ्रेंड को टेंशन होगा कि भाई इसमें रिंग कैसे बैठाया आपने दिखाया नहीं, तो इसमें रिंग पे लिखा हुआ रहता है part 1 part 2, sorry friend top 2 top 1 ऐसे लिखा रहता है। टॉप 1 टॉप 2 रिंग लिखा हुआ रहता है और ऑयल रिंग तो कोई भी पहचान जाएगा, ठीक है। तो हम चलिए इसको रिंग कंप्रेसर जो आता है उससे हम लोग इसको बैठा लेते हैं। बैठाने के बाद पिस्टन को फिर से ब्लॉक के अंदर डालेंगे और डालने के बाद फिर वही तरीका मैंने रखा है, आप लोगों को देखा कि वही तरीका है इसमें। और पहले जो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा होगा पार्ट 1, उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं उसको कि उस वीडियो में मैंने क्या बताया था, क्या जानकारी दी थी, और इसमें जो जानकारी दे रहा हूँ आप लोग के सामने ही है। तो वीडियो पे बने रहें। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना आप लोग, और चैनल को subscribe please करना, और कमेंट में बताना आप लोग कि वीडियो मेरा कैसा लगा आप लोग को। जो कि मेरा कोशिश यही रहता है कि आप लोग को अच्छी वीडियो दूँ, अच्छी जानकारी दूँ, ताकि आप लोग भी हमारी वीडियो को देखकर और काम मतलब कोई भी काम कर सकते हैं आप लोग। चलिए इसको भी फटाफट से फेस करके मैं टी हैंडल से फेस कर लेता हूँ। उसके बाद चलेंगे 2 और 5 fitting करेंगे। तो टी हैंडल से नॉर्मली मैं फेस कर रहा हूँ। उसके बाद जो हमारा टॉर्क, टॉर्क रिंच आता है उससे मैं इसको पूरा मैं टॉर्क लगाऊंगा इसमें। अब इसके बाद मैं 2 नंबर को fitting कर लेता हूँ, ठीक है। देख सकते हैं कि मक्खी हमने राइट साइड में रखा है और राइट साइड में रहता ही है। और इस वीडियो में काफ़ी अच्छी जानकारी आप लोग को मिलने वाली है। वीडियो को पूरा देखना आप लोग, नहीं देखना देखना आप लोग की मर्जी है। मेरा तो काम है आप लोग को अच्छी जानकारी देना, सही सलाह देना। और फिर से वही तरीका, टॉप और ऑयल रिंग राइट साइड और कंप्रेसर रिंग हमारा लेफ़्ट साइड में रहेगा। चलते हैं रिंग कंप्रेसर इस पर लगाते हैं। पहले मैं एक चीज़ आप लोग को दिखा देता हूँ, चलिए मैं इसको थोड़ा रोक के और आगे दिखाता हूँ आप लोग को। ये देखिए रिंग और कनेक्टिंग रॉड पहले ही बैठाया हुआ है। मैं कनेक्टिंग का भी बता देता हूँ थोड़ा सा।
देखिए ये हो गया इसका मक्खी, जो कि अक्सर आप लोगों ने टाटा गाड़ियों में हर गाड़ियों में देता है। ये मक्खी है जो मक्खी मिला हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये दिया है कंपनी ने कि मक्खी को राइट साइड में जैसे हम लोग रखे हुए हैं उसी साइड में उसका पिस्टन पे भी दिया हुआ है, राइट कंपनी ने लगा कर दिया हुआ है। तो ये मक्खी और इसको मिलाकर रखना है, ठीक है, इसको और ये दोनों मिलाकर रखना है। कंपनी ने दिया है कि दिशा किधर रखना है। और उसके बाद हम जैसे अगर fitting करना हो तो आप लोग ट्राई कर सकते हैं कि उल्टा भी करके, बाकी सीधा तो मैं बता ही रहा हूँ आपको, ठीक है। इससे पहले मैंने वीडियो बनाई है रिंग fitting के ऊपर, मगर डिटेल में वीडियो आज ये फुल वीडियो बना रहा हूँ, जो मैंने पहले बताया था पार्ट 1 वीडियो में कि आप लोग को ए टू जेड जानकारियाँ दूंगा, तो इसमें भी जानकारी आपको फुल मिलेगी। तो चलिए हम 2 नंबर का पिस्टन बैठाते हैं, आपको दिखाते भी हैं। तो 2 नंबर का पिस्टन बैठाएंगे और वही तरीके से मैंने रिंग दिखाया आप लोगों को। तो चलिए इसको ब्लॉक के अंदर फिट करते हैं और उसके बाद इसका कनेक्टिंग रॉड का कैप भी लगा लेते हैं। और फ्रेंड एक चीज़ और बोलना चाहता हूँ कि मेरा एक चैनल और है जिसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक दे दूँगा, उसको भी please आप लोग subscribe करना, क्योंकि आजकल हैकिंग का ज़माना बहुत चल रहा है, पता नहीं क्या कब हो जाए, ये चैनल का हैक हो जाए या कुछ हो जाए, तो उस पर आप लोग मुझे संपर्क कर सकते हैं और उस पर भी वीडियो हम डाल सकते हैं। तो चलिए इसको कैप को लगा लेता हूँ। वही दिशा है, मक्खी देख सकते हैं कि राइट साइड में है और इसका भी मक्खी दोनों सेम में रख के इसको भी फेस कर लेता हूँ टी हैंडल से, और टी हैंडल से फेस करके फिर उसके बाद हम लोग 5 नंबर fitting करेंगे। और टॉर्क की बात करें तो टॉर्क मैं इसमें लगाऊंगा, उस टाइम मैं आपको बता दूंगा। और जो मैंने बताया था आप लोगों को क्रैंक में कितना टॉर्क लगाया गया था, आप लोगों को पहले पार्ट 1 वीडियो में बताया था मैंने, अभी भी बता देता हूँ। 18 केजी क्रैंक में लगाना है, यानी 130, ठीक है, 130 क्रैंक में लगाना है। और जैसे जैसे हमारी वीडियो बनेगी वैसे वैसे आप लोग को जानकारियाँ मिलती रहेगी। और मेरा कोशिश यही रहता है कि आप लोग को वीडियो में जितनी अच्छी जानकारी दूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। और एक फ्रेंड ने मुझे कमेंट किया था कि आप वीडियो देखकर हम fitting कर सकते हैं, तो ज़रूर बिल्कुल, क्योंकि मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ मैं कोशिश करता हूँ आप लोग को कि आप लोग वेस्ट करें, मेरा वीडियो वेस्ट हो, आप लोग सीख सकें। ये नहीं कि इन्वेस्ट हो जाए हमारा वीडियो डालने का मेहनत डाल, मतलब मेहनत हमारा इन्वेस्ट हो जाए, बेस्ट होना चाहिए, ठीक है। हमारे चैनल का उद्देश्य यही है कि हमारे वीडियो को देखकर कोई अगला सीख सके, ये नहीं कि हमने वीडियो ब-, वीडियो बनाया और इधर उधर बता दिया और आप लोग का वही, फिर बाद में आप सोचोगे कि यार कैसे बनाया कैसे दिखा पता नहीं चला। मेरा वीडियो में यही रहता है कि मैं पूरी जानकारी दूँ आप लोग को, ताकि आप लोग मेरी वीडियो को देखकर सीख सके और उसको प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके और काम भी कर सके।
तो चलिए ये हो गया, इसको भी मैंने वही दिशा में रखा है फ्रेंड, टॉप और ऑयल रिंग को राइट साइड में ही रखा है और कंप्रेसर रिंग को लेफ्ट साइड में, जिधर हमारा पंप रहता है, डीजल पंप जिधर रहता है हमारा। चलिए कनेक्टिंग रॉड को अंदर बैठाते हैं ब्लॉक के अंदर और मक्खी देख सकते हैं कि फिर हमारा राइट साइड में ही है, सारे का मक्खी राइट साइड में ही रहेगा, ये ध्यान देना है आपको। और एक चीज़ और बता दूं कि जब आप लोग इंजन fitting करते हैं तो उस टाइम में जो मैंने पार्ट 1 में बताया था, जो कि हमारी ऑयल को, जो हमारा ऑयल स्प्रे करता है, ऑयल को जो स्प्रे करता है उसको भी देखना है कि इसमें पिस्टन में हमारा टच तो नहीं कर रहा है, टच तो नहीं हो रहा है, वो देखना है आपको, ठीक है। मेन लाइन का जो हमारा नोजल होता है उसको देखना है आपको कि हमारा पिस्टन में टच तो नहीं हो रहा है, क्योंकि वो भी टच होने लगता है। वो दिखाऊंगा आप लोग को कि हम लोग ये पूरा पिस्टन जब कंप्लीट करेंगे उसके बाद दिखाऊंगा आप लोग को कि हम लोग भी इसमें देखेंगे ज़रूर और आप लोग को भी दिखाएंगे। तो चलिए इसका भी वही हाल है, वही तरीका है, वही तरीका है, वही दिशा में मैंने रखा है टॉप और ऑयल रिंग राइट और कंप्रेसर रिंग लेफ्ट साइड में। इसके बाद ये देख सकते हैं तीन, तीन नंबर fitting चालू है हमारा। इसके बाद करेंगे हम लोग 4 नंबर का। तो चलिए ये रिंग कंप्रेसर से अच्छा बैठ जाता है। आप लोग के पास क्या होता है रिंग कंप्रेसर या कुछ और तरीका है, मुझे ज़रूर कमेंट में बताना, नहीं तो आपके पास वीडियो तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी भेज सकते हैं। तो चलिए ये भी वही दिशा है, वही तरीका है और इसमें आप लोग को मतलब ए टू जेड जानकारियाँ मिलेगी, कोई ऐसा नहीं कि अलग तरीके से जानकारियाँ मिलेगी। और कोशिश करूँगा कि मैं पार्ट 3 में ही आप लोगों को वीडियो कंप्लीट कर दूँ। ये हो गया मक्खी राइट साइड में ही है। तो फ्रेंड मैं कोशिश करूँगा कि पार्ट 3 में ही आप लोगों को पूरा वीडियो मिल जाए, नहीं तो क्या होता है लंबा वीडियो होने से आप लोगों को भी तकलीफ़ होगा कि पूरा वीडियो देखते नहीं आप लोग और स्किप करके देख लिया बस ख़त्म। तो वो तो आपकी मर्ज़ी है, स्किप करना नहीं करना वो तो आपकी मर्ज़ी है। देखिए इसमें भी कनेक्टिंग में मक्खी ऊपर है और कैप में भी मक्खी ऊपर ही है, राइट साइड में ही है। तो इसको फटाफट से हम लोग फेस कर लेते हैं और फेस करके इसको भी छोड़ देते हैं। उसके बाद हम लोग कनेक्ट टॉर्क से हम लोग अच्छे तरीके से इसको फेस करेंगे। और कभी भी जब टॉर्क आप लोग लगाते हैं तो इसको वर्किंग करके देखना है कि ये चाल कर रहा है कि नहीं, जाम तो नहीं है। ऐसा होता है अक्सर कि कुछ इसके अंदर आ जाता है तो इसको जाम भी हो जाता है, तो उससे नुकसान से बचना है हमको। जैसे बेयरिंग के ऊपर कुछ आ गया, ये जैसे कि पत्थर वगैरह छोटे-छोटे जो पत्थर होते हैं वो कुछ आ गया या कुछ भी आ सकता है उसके ऊपर, तो उसको आप लोग देख लेना है कि चाल कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये लास्ट पिस्टन है 4 नंबर का और इसको हम लोग वही दिशा में रखेंगे, टॉप और ऑयल रिंग राइट साइड और कंप्रेसर रिंग को हम लोग लेफ्ट साइड में। और रिंग बैठाने की बात करें तो इसमें जो होता है फ्रेंड, पिस्टन में जो आप लोग बैठाते हैं रिंग, तो उसमें टॉप 1, टॉप 2 और ऑयल रिंग तो आपको ऐसे ही पता चल जाएगा।
चलिए इसको भी थोड़ा इसमें आयल हम लोग देते हैं इसलिए कि ताकि हमारा जो रिंग जो है अच्छे तरीके से अंदर में बैठ जाए। जब हम लोग रिंग कंप्रेसर जब इसमें फेस करते हैं तो अच्छे तरीके से बैठ जाए, ये नहीं कि इसमें रिंग कंप्रेसर बैठाया और रिंग टूट जाए, ठीक है। और जो मैंने बताया शुरू में कि इसमें एक और तरीका है जो आप लोग 3 दिशा में रख सकते हैं, अलग-अलग रख सकते हैं, मगर उसमें क्या है कि आप लोग को गजल पिन के सामने नहीं आनी चाहिए, कोई भी रिंग का कट गजल पिन के सामने नहीं आनी चाहिए। और ये ये भी तरीके से आप लोग रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी। काफ़ी टाइम से हम लोग रख रहे हैं, कोई दिक्कत आज तक नहीं आई है और शायद आप लोग को भी दिक्कत नहीं आएगी। हर किसी का तरीका अलग-अलग ही होता है, आप लोग का भी तरीका अलग होगा, मेरा तरीका अलग है और किसी का तो हर किसी का तरीका तो अलग ही होता ही है। तो चलिए इसको रिंग कंप्रेसर हम लोग अच्छे तरीके से टाइट कर लेते हैं और टाइट करने के बाद चलता हूँ मैं पीछे की तरफ और इधर से हम लोग बैठा लेते हैं ब्लॉक के अंदर में। 4 नंबर का पिस्टन है और इसके बाद हम लोग टॉर्क लगाएंगे। टॉर्क का कितना केजी है वो भी मैं बता दूंगा। जैसे कि मैंने बताया कि, कि क्रैंक में 18 केजी लगाना है यानी 130, और इसमें जो है हमारा कनेक्टिंग रॉड में जो है इसमें भी बताऊंगा, पहले इसको हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। तो चलिए यही फिर मक्खी हमारा ऊपर ही है, राइट साइड में ही है, और इसे कैप का मक्खी भी हमारा राइट साइड में ही है। और इसमें देख सकते हैं मैंने निशान लगाया हुआ है। हम लोग जब हम लोग पिस्टन खोलते हैं, निकालते हैं हम लोग, तो उसमें निशान लगा देते हैं, ठीक है। अब ये देख सकते हैं कि मैंने ये टॉर्क को टॉर्क बांधा है कितने पे, यानी टॉर्क लगाया कितने पे, इसको रखा है चौदह के जी, चौदह के जी पे रखा है हमने, और चौदह के जी में इसको, तो ये देख सकते हैं चेकिंग चालू है हमारा, यानी पहला हमारा राउंड चालू है। इसके बाद हम लोग दोबारा राउंड भी है, इसको फिर से हम चेक करेंगे। पहली बार में हम लोग एक एक बार इसको टॉर्क को बजाएंगे और उसके बाद दूसरी बार में हम लोग दो दो बार चेक करेंगे, मतलब दो दो बार बजाएंगे इसको। ये हो गया 1 नंबर का। तो 14 के जी इसमें आप लोग बैठा बजाना है, यानी सौ हंड्रेड हंड्रेड तक इसको बजा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होगी। ये देखिए हम लोग चाल चेक कर रहे हैं टॉर्क लगाने के बाद। टॉर्क लगाने के बाद हम लोग चाल चेक कर रहे हैं कि हमारा चाल इसमें बता रहा है कि नहीं बता रहा है। नॉर्मल प्ले हमारा होना चाहिए। अब देखिए फिर से वही है, 3-4 में फिर से हम लोग वही कर रहे हैं, बजा के देख रहे हैं एक एक बार। इसमें क्या होता है दूसरी बार में आप लोग चेक करेंगे तो उसमें पता चल जाता है कि इसे छूट गया या हमारे से भूल चूक हो गई, इसलिए दूसरी बार में हम लोग चेक कर लेते हैं। तो ये एक बार इसमें भी और एक बार इसमें भी, और दूसरे राउंड में हम लोग दो दो बार उसको बजाएंगे। 14 के जी हमारा आएगा किसमें, कनेक्टिंग रॉड में, और 18 के जी हमारा किसमें आएगा, क्रैंक में। तो चलिए ये दूसरा राउंड है हमारा। इसमें दूसरे राउंड में देखिए आप लोग दो दो बार हम लोग बजा रहे हैं इसमें।
और इसके बाद प्ले भी चेक करना है आपको, नॉर्मल प्ले हमारा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये देखिए प्ले हमको इसे चेक कर लेना है। अब चलिए ये हमारा हो गया दूसरा राउंड, इस पर तो तीसरा राउंड चल रहा है, बाकी इसमें दो बार बजा कर देख लेते हैं। देखिए दो बार हम लोग बजा रहे हैं इसको, चौदह के जी पे बोल जा रहा है, सही है, प्ले भी सही है। और इसकी ये लास्ट राउंड है। उसके बाद हम लोग घुमा कर देखेंगे कि हमारा जो मेन लाइन का जो मेन लाइन जो नोजल हम लोग बोलते हैं, पता नहीं आप लोग क्या बोलते हैं, मुझे ज़रूर कमेंट में बताना। मैंने पहले भी वीडियो में बोला है और अभी भी बोल रहा हूँ कि हम लोग तो मेन लाइन नोजल बोलते हैं, जो हमारे पिस्टनों पे जो स्प्रे करता है, हमारे जो हमारे पिस्टनों पे ऑयल को स्प्रे करता है। तो हम लोग इसमें घुमा कर देखेंगे कि ये टच तो नहीं हो रहा है। देखिए हम लोग घुमा कर देख रहे हैं कि टच तो नहीं हो रहा है। तो ये, ये सही तरीका है घुमा कर देखना, और उसमें ज़रूरी है देखना आप लोग को भी कि इसमें टच तो नहीं हो रहा है। क्या होता है कि अगर जैसे कि थोड़ा सा इधर उधर बेंड हो जाता है तो उसमें पिस्टनों में टच होगा और टूट जाएगा तो नुकसान ही है। इंजन के अंदर में अगर रह गया और टूट गया तो उसमें नुकसान ही। देखिए मेन लाइन नोजल, जिसको हम लोग मेन लाइन इंजेक्टर बोलते हैं, नोजल भी बोलते हैं। ये देख सकते हैं कि ऑयल गैलरी नोजल, जो हमारी ऑयल गैलरी आती है वो नोजल है, इसको हम लोग मेन लाइन बोलते हैं, ऑयल गैलरी नोजल। ठीक है, तो फ्रेंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।